Hello guys, कैसे हो सब लोग। गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, यदि आपके पीसी या लैपटॉप में tlauncher का लेटेस्ट वर्जन क्रैश हो रहा है तो इसका कारण क्या है, तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ। तो गाइस कारण यह है कि आपका जो पीसी या लैपटॉप है वो tlauncher के लेटेस्ट वर्जन को सपोर्ट नहीं कर पा रहा है, इसलिए आपका जो tlauncher है, जो tlauncher का लेटेस्ट वर्जन है वो क्रैश हो रहा है। ठीक है, अगर आपका tlauncher का ओल्ड वर्जन अच्छे से वर्क करता था, अगर आपका अपडेट करने के बाद ही आपका जो tlauncher है क्रैश हो रहा है तो आप tlauncher का ओल्ड ही वर्जन यूज़ करिए, वो ही आपके में अच्छा चलेगा। ठीक है, लेकिन गाइस आप tlauncher के ओल्ड वर्जन में माइनक्राफ्ट का लेटेस्ट वर्जन यानी 1.19 नहीं चला सकते। ठीक है, आपको इसके लिए tlauncher का लेटेस्ट वर्जन ही डाउनलोड करना होगा और अगर आप लेटेस्ट वर्जन करोगे तो वो आपका क्रैश होगा। ठीक है, तो आप 1.19 से जो है ओल्ड वर्जन है आप उनको यूज़ कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आपको tlauncher का ओल्ड वर्जन कैसे डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्रोम ब्राउजर पर आ जाना है, यहाँ पर आपको सर्च करना है असिस्ट डिवाइस डॉट इन। ठीक है, और गाइस इस वेबसाइट के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां पर क्लिक करके डायरेक्टली इस वेबसाइट पर आ सकते हो। तो यहां पर आपको दिखाई दे रही होगी शुरू में ही वेबसाइट आपको असिस्ट डिवाइस के नाम से, तो आपको इसी पर क्लिक करना है और इस वेबसाइट पर आपको आ जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है फिक्स माइनक्राफ्ट हैज़। ठीक है, इतना आपको लिखकर सर्च करना है। तो यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ फिक्स माइनक्राफ्ट हैज़। ठीक है, ये इतना लिखने के बाद आपको सर्च करना है। तो इस पोस्ट को मैं हटा देता हूँ, हाँ ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है। जैसे ही आप यहाँ पर सर्च करोगे ये लिखकर, तो यहाँ पर गाइस जो है शुरू में ही आपको एक पोस्ट नज़र आएगा। तो गाइस आपको यहाँ पर इसी पोस्ट पर क्लिक करना है, fix Minecraft has not started पर। ठीक है, तो जैसे ही आप इस पोस्ट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप आ जाओगे इसके अंदर। ठीक है, आपको अब यहाँ से आपको ऊपर की साइड स्क्रॉल करना है और सबसे लास्ट में पहुँच जाना है। तो यहाँ पर आपको दो लिंक दिखाई देंगी और यहाँ पर लिखा हुआ है tlauncher 2.72 लिंक। ठीक है, तो यहाँ पर दो लिंक दी हुई है, एक मीडिया फायर की और दूसरी है गूगल ड्राइव की। तो आपको जिसे भी डाउनलोड करना है तो आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, तो गाइस जैसे ही आपका tlauncher का ओल्ड वर्जन डाउनलोड हो जाता है उसके बाद आपको उसे इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, लेकिन सबसे पहले आपको tlauncher का लेटेस्ट वर्जन है उसे आपको डिलीट कर देना है, उसके बाद आपको इसे ओल्ड वर्जन को आपको इंस्टॉल करना है। ठीक है, इंस्टॉल करने के बाद जो है आपको वहां पर अपडेट करने के लिए भी कहेगा, आपको अपडेट नहीं करना है। ठीक है, आपको क्लोज कर देना है। तो गाइस इसी तरह से आप tlauncher के ओल्ड वर्जन को यूज़ कर सकते हो और गाइस ये आपके पीसी या लैपटॉप में क्रैश भी नहीं होगा। ठीक है, तो चलो गाइस इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में।